नमस्कार प्रिय शिक्षार्थियों, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान की ओर से आयोजित भारतीय ज्ञान परंपरा के अंतर्गत उच्चतर माध्यमिक पाठ्यक्रम के लिए संस्कृत साहित्य की यह सुखनासोपदेश की कक्षा में मैं सतीश नौटियाल आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शिक्षार्थियों, आज हम इस द्वितीय भाग में जो लक्ष्मी का चापल्यम जो अध्याय हमारा चल रहा था, उसमें भाग एक में हमने देखी कि लक्ष्मी की चपलता जो है, उसकी जो चंचलता है, वह उसने कहाँ कहाँ से ग्रहण की है, कैसे वह समुद्र से उत्पन्न हुई है, किस प्रकार वह अपने साथियों से उसने जो उनके दुर्गुणों को उसने लिया है। और आज के भाग में हम उसकी जो चंचलता के विषय में आगे पढ़ेंगे, किस प्रकार वह लोगों के पास जाती है, किस प्रकार वह उनके विषय में अपना, उनके जीवन में किस प्रकार का वह दुरुपयोग करती है उनके लिए, किस प्रकार वह उनके लिए अकल्याणकारी साबित हो सकती है। तो एक राजा के लिए जब सुखनासोपदेश में सुखनास जो उपदेश दे रहे हैं अपने शिष्य को, चंद्रापीड़ को, जो राजा होने वाला है, तो उसको जब बता रहे हैं लक्ष्मी की चपलता के विषय में, तो उसका अगला भाग हम प्रारंभ करते हैं। कहते हैं, सरस्वती प्रही गृहीतम ईर्ष्या एव नालिंगति जनम। यह जो लक्ष्मी है, जो सरस्वती यानी कि जो विद्वान लोग हैं, सरस्वती को जानने वाले जो लोग हैं, तो सरस्वती इसकी बेरी है, लक्ष्मी की बेरी है, वह उससे ईर्ष्या करती है। इसीलिए वह उससे ईर्ष्या करने के कारण जो विद्वान पुरुष हैं उनका आलिंगन नहीं करती है। इसीलिए यह जो लक्ष्मी है, सरस्वती से वैर होने के कारण विद्वान पुरुषों का आलिंगन नहीं करती है, क्योंकि वह सरस्वती में ही संलिप्त रहते हैं या सरस्वती में ही लिप्त रहते हैं। सरस्वती से तात्पर्य यहाँ पर शास्त्रों से है, शास्त्रों को पढ़ते हैं, तो इसीलिए वह विद्वानों के पास नहीं जाती है। गुणवंतम अपवित्रमेव न स्पर्शति, जो गुण संपन्न लोग हैं उनके पास भी नहीं जाती है, उनको तो यह स्पर्श नहीं करती है। उदार सत्वम अमंगलम इव न बहुमन्यते, जो उदार सत्व लोग हैं, जो उदार स्वभाव के जो लोग हैं, उनको तो यह अमंगलकारिक होते हैं, उनके समान मानती है। जो अमांगलिक लोग हैं, तो जो उदार सत्व वाले, उदार स्वभाव वाले जो लोग हैं, उनको यह अमांगलिक मानती है। सुजनम अनिमित्तम एव न पश्यति, जो सुजन लोग हैं, जो सज्जन लोग हैं, तो जो सज्जन पुरुषों को यह अनिमित्त के समान, यानी कि अपशकुन के समान देखती है। अभिजातम अहिमिव लंघयति। तो जो अभिजात लोग हैं, जो कुलीन लोग हैं, जो अच्छे व्यक्ति हैं, उनको यह अहिमिव लंघयति, जो सांप की तरह लंघती है या सांप की तरह छोड़ देती है। जिस प्रकार हमारे रास्ते में अगर सांप आ जाता है तो हमको जिस प्रकार उसको छोड़ते हैं, छोड़ के दूसरी तरफ छलांग लगा देते हैं, उसी प्रकार यह लक्ष्मी भी कुलीन व्यक्तियों के सामने उनका त्याग कर देती है। सूरम कंटकम इव परिहरति, जो सूरवीर हैं, जो योद्धा लोग हैं, उनको यह कांटे की तरह देखती है, कांटे के समान मानती है, कांटे के समान त्याग देती है कि यह तो जिस प्रकार हम कांटे से दूर हो जाते हैं, उसी प्रकार यह सूरवीरों से दूर हो जाती है। दातारम दुस्वप्नमिव न स्मरति, जो दानी लोग हैं उनको तो यह दुस्वप्न की तरह भी नहीं देखना चाहती है। जिस प्रकार से रात को अगर हमें कोई ऐसा सपना आ गया हो जिसमें बहुत ही अमंगल हो रहा हो, हमारे साथ बहुत बुरा हो रहा हो, तो उसको हम स्मरण नहीं करना चाहते हैं, ऐसे सपनों को हम याद नहीं करना चाहते हैं। तो उसी प्रकार यह लक्ष्मी भी दुस्वप्न में वो स्मरति न स्मरति दातारम, यह दाता जो दाता व्यक्ति है, दानी व्यक्ति है, उसको बुरे स्वप्न की तरह त्याग देती है। विनीतम पातकिनम एवं नोपसर्पति, तो जो विनीत व्यक्ति हैं, यानी कि जो विनय युक्त पुरुष हैं, उनको यह पापी के समान मानती है, यानी कि यह पापी के समान उनके पास नहीं जाती है। मनस्विनम उन्मत्तम एवं उपहसति, जो मनस्वी लोग हैं, यानी कि जो सद्विचार वाले जो लोग हैं, जिनका सद्विचार में मन लगा हुआ है, ऐसी व्यक्तियों को यह लक्ष्मी उन्मत्त मान करके उनका उपहास उड़ाती है। परस्पर तो यह लक्ष्मी क्या करती है, कहाँ से इतने सारे अवगुण लेके आती है, इस विषय में पूछते हैं। तो तब वो कहते हैं कि परस्पर विरुद्ध ऐन्द्रजालम एव दर्शयन्ति प्रकटयति जगति निज चरितम। वास्तविक जगत से जो परस्पर विरुद्ध अपने चरित्र को जादूगर जो होता है उसके समान यह इंद्रजाल प्रदर्शित करती है। इंद्रजाल होता है जो जादूगर करता है, तो उसे इंद्रजालिक कहते हैं। तो जिस प्रकार इंद्रजालिक हमें अपना जादू दिखाता है, कभी आसमान में उड़ रहा है, कभी किसी की गर्दन काट देता है, कभी हाथ में पुष्प लेके आ जाता है, अब जबकि ये सब हो नहीं सकता है। तो इस प्रकार का जब वो जादू दिखाता है तो हमें लगता है ये वास्तविक है। तो उसी प्रकार यह जो लक्ष्मी है, यह भी अपना चरित्र अपने इस जगत में उस जादूगर के समान बरकरार रखती है। यह भी इस प्रकार के जादू हमें दिखाती है, यानी कि जिसके पास चली जाती है वह भी इस प्रकार के सपने देखने लग जाता है। अब मैं तो आसमान में उड़ने लग गया हूँ, मेरे हाथ में तो ये है, मेरे हाथ में सत्ता आ गई है, मेरे पास तो बहुत सारा धन है, मैं जो चाहूँ वो खरीद सकता हूँ। इस प्रकार की भावनाएँ उसकी आ जाती हैं। तो तथा ही उस प्रकार सततम ऊष्माणम उपजनयन्त्यपि जाड्यम उपजनयति। तो यह जो लक्ष्मी है ये गर्मी को उत्पन्न करती हुई भी शीतलता को जन्म देती है। यानी कि जो धन की गर्मी है, ऊष्माणम, जो धन से निकलने वाली जो गर्मी है, उसके बाद भी यह जड़ता को जन्म देती है। जड़ता से तात्पर्य है शीतलता। शीतलता यानी कि उसमें जो शीतलता का यहाँ पर सीधा अर्थ आता है, जो उसमें मूर्खता उत्पन्न होती है। तो यानी कि धन की गर्मी से जब वह व्यक्ति अपने आप को महान समझने लगता है कि मैं सब कुछ कर सकता हूँ, मैं ही सर्वे सर्वा हूँ, इस प्रकार से उसका जो मानसिक विकार उत्पन्न हो जाते हैं, उससे उसमें मूर्खता आ जाती है। वह कर्तव्य अकर्तव्य का जो उसमें भाव होता है उसको बिसर जाता है। तो यही है जाड्यम उपजनयति। उन्नतिम आदधानापि नीच स्वभावताम, यह उन्नति को तो प्रदान कराती है लेकिन नीच स्वभावताम भी आविष्करोति। यह उन्नति को इस प्रकार आदधानापि जो कह रहे हैं, उन्नतिम आदधानापि, उन्नति को इस प्रकार आदमी को ले जाती है कि आदमी उन्नति तो कर लेता है, उसके पास धन आ गया है, समाज में उसकी प्रतिष्ठा स्थापित हो जाती है, तो सबको लगता है कि ये बहुत महान है, या राजा को लगता है, या जिसके पास धन है उसको लगता है कि मैं बहुत कुछ हो गया हूँ, अब तो मैं किसी को भी खरीद सकता हूँ। आप लोग समाज में देखते हैं कि जितने भी कानूनों को तोड़ा जा रहा है, जिस भी इस इस प्रकार के जो कृत्य हो रहे हैं, तो अधिकांश कृत्य वही करता है जिसके पास धन की गर्मी होती है, क्योंकि उसके उसको पता है कि मैं तो धन की बल पे छूट जाऊंगा, मैं तो धन दे करके अपना सारा अपराध क्षमा करवा दूंगा। तो इस प्रकार जब वह ऊपर की ओर उठ जाता है, इस प्रकार जब वो धन से महान भी बन जाता है, लेकिन नीच स्वभावताम आविष्करोति, फिर भी वह नीच स्वभाव को पाता है। यह लक्ष्मी ऐसी है। तो नीच स्वभावता हम कैसे पा सकता है जब कोई धन की गर्मी से इतना बड़ा महान बन गया है, उसने बहुत कुछ धारण कर लिया है। तो नीच स्वभावता उसके अंदर अपना आप इस प्रकार से आ जाती है, क्योंकि लोग पीठ पीछे सामने तो बता देते हैं कि आप महान हैं, ये हैं, वो हैं, आप इतने अच्छे हैं, आपके पास धन है, आप आप ही सब कुछ हैं समाज में, आप ही हमारे सब कुछ हैं। तो इतना बोलने के बाद जब पीठ पीछे जाते हैं तो लोग उनको गालियाँ देना प्रारंभ करते हैं, उनके लिए बुरे वचनों का प्रयोग करते हैं कि अरे यार ऐसा व्यक्ति तो नहीं होना चाहिए था, समाज में इस प्रकार के लोग नहीं होने चाहिए, इन्होंने ये नुकसान कर दिया है। तो सामने भले कोई ना कहे लेकिन पीठ पीछे कहते हैं, तो वो जो मानसिक रूप से है, उसके जो विचारों से है, वह नीचता को चला ही जाता है। उसके मन में ऐसे जो विचार आने उत्पन्न हो जाते हैं कि मैं ही सब कुछ हूँ, मैं किसी को भी खरीद सकता हूँ, मैं किसी को भी बेच सकता हूँ, मैं कुछ भी कुकृत्य कर सकता हूँ। इस प्रकार की जो नीच स्वभावता उसके अंतर्गत उसके मन में आ जाती है। तो यह राशि संभवापि तृष्णाम संवर्धयति। यह जो लक्ष्मी है वह अभी पिछले भागों में हमने बताया है कि समंदर से निकली है, तो समंदर से निकलने से यह समुद्र की पुत्री है, तो समुद्र की पुत्री होते हुए भी यह तृष्णा का ही संवर्धन करती है, तृष्णा को ही बढ़ाती है। तो तृष्णा जिसकी बढ़ जाती है तो उसके बुरे दिन शुरू हो जाते हैं, यानी कि उसकी मृत्यु निश्चित है।
यानी कि उसके गिरने के दिन प्रारंभ हो जाते हैं। तो यह समुद्रजा होकर के भी, समुद्र से उत्पन्न होने के बावजूद भी यह उस प्यास को बढ़ाती है, तृष्णा की प्यास को बढ़ाती है। ईश्वरताम आदधानापि अशिव प्रकृतित्वम आतनोति। यह ईश्वरता को धारण करती हुई भी अशिव प्रकृति वाली होती है। तो ईश्वरता का तात्पर्य है प्रभुता से। जब आदमी के पास पैसा आ जाता है तो वह प्रभु संपन्न हो जाता है, उसके पास प्रभुत्व होता है, समाज में उसका नाम होता है, इस प्रकार वह उसका मंगल विस्तार करती है। लेकिन यह अशुभ प्रकृति वाली होती है, फिर से उसके विचारों का वह हनन कर लेती है। तो उसके पास प्रभुता होते हुए भी वो अशिव प्रकृति का होता है। शिव होता है कल्याण, अशिव होता है अकल्याण। तो इस प्रकार का प्रभुत्व उसको मिलने के बाद भी यह उसका अकल्याण ही करती है। उसी पैसे के बल पे वह उसका विनाश कर सकती है, वही पैसा उसको एक दिन ले डूबता है। बलोपचयम आहरंत्यपि लघिमानम आपादयति। यह शक्ति का विकास करती है। बल होता है जो बाहुबल है, तो उसका जब हमें लक्ष्मी प्राप्त हो जाती है तो हमें लगता है कि हमारे पास सब कुछ आ गया है, हमारे पास सारा बल है, हम सब कुछ कर सकते हैं। लेकिन उसके बाद भी यह जो लघिमान है, जो क्षुद्रता को उत्पन्न करती है, उसको छोटा स्वभाव वाली बना देती है, क्योंकि वो सोचता है कि मेरे पास तो सब कुछ है, लक्ष्मी के बल पे तो वो बहुत बल बलवान बन जाता है। लेकिन विचारों से फिर वो वहाँ पर छोटा हो जाता है, उसको कर्तव्य और अकर्तव्य का तो विवेक नहीं रहता है। इस प्रकार वह नीच स्वभाव को जाता है या लघुता उसको मिल जाती है। अमृत सहोदरापि कटु विपाका। अब ये समंदर से निकली है तो समंदर से चौदह रत्न निकले हैं जब समुद्र मंथन हुआ, तो समुद्र मंथन हुआ तो वहाँ से अमृत भी निकला है। अमृत वही होता है जो आदमी को मरने ना दे, उसको अमृत कहते हैं। तो यह उसकी सहोदरा होते हुए भी यह कटु विपाका है, यह कड़वी है। अमृत मीठा है, अमृत की तरह यह स्वादिष्ट नहीं है। यानी कि अमृत की तरह या किसी को आजीवन, जैसे अमृत होता है तो वह लोगों को जीवन प्रदान करता है, वह मरने नहीं देता है। लेकिन यह तो मार देती है, उसको जीते जी मार देती है। कब किसका यह नाश कर दे इसका कोई भरोसा नहीं होता है। विग्रहवत्यपि अप्रत्यक्ष दर्शना, यह विग्रहवती होते हुए भी दिखती नहीं है, क्योंकि यह हमारे पास सिक्कों में है, हमारे पास नोट में है, तो इसका विग्रह तो है, इसका शरीर तो है, लेकिन यह दिखती नहीं है। यह कब कहाँ खिसक जाए किसी को पता नहीं चलता है। दो लोग आपस में लड़ गए और लक्ष्मी के बल पे लड़े, और क्यों लड़े कि लक्ष्मी के बल पर लड़े, लक्ष्मी कहाँ है उसका पता नहीं है। तो वो लक्ष्मी पैसा भी हो सकता है, वह लक्ष्मी कहीं ज़मीन के रूप में है, कहीं सोना चांदी के रूप में है, तो सारी ये लक्ष्मी है। अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग प्रकार, प्रकार की अपने पास लक्ष्मी रखी हुई है। तो यह अप्रत्यक्ष विग्रहवती होकर के भी अप्रत्यक्ष दर्शना होती है। तो पुरुषोत्तम रतापि खलजन प्रिया, तो यह पुरुषोत्तम रथ, पुरुषोत्तम है भगवान विष्णु, उनमें जो रथ है, उनकी जो यह प्रेमिका है, उनकी जो यह अर्धांगिनी है, जबकि उस भगवान विष्णु के पास होते हुए इनको बहुत धीर गंभीर होना चाहिए था, बहुत सज्जना होना चाहिए था, लेकिन यह खलजन प्रिया, यह फिर भी दुष्ट जनों की प्रिया होती है, यह फिर भी दुष्ट लोगों के पास चली जाती है। रेणुमयीव स्वच्छम अपि कलुषी करोति, यह जो लक्ष्मी है यह रेणु की तरह स्वच्छता को भी कलुषित करती है। पहले ही शुकनास कह चुके हैं कि आपकी जो बुद्धि है वह पहले ही शास्त्र प्रक्षालित हो चुकी है, शास्त्रों से आपने अपनी बुद्धि को धो दिया है, फिर भी जवानी आते ही, लक्ष्मी के आते ही वह कलुषता को प्राप्त हो जाती है, वह उसमें मलिनता लेके आ जाती है। तो जैसे रेणु होती है, रेणु का मतलब होता है दो जो धूलिकण होता है, तो धूलिकण सफ़ेद होते हुए भी जब वो हमारे कपड़ों पर लगता है तो गंदगी ही उत्पन्न करता है। तो उसी प्रकार यह लक्ष्मी है, यह स्वच्छता पर जाते ही उसको कलुषित करती है, मलिन करती है। यथा यथा चेयम चपला दीप्यते तथा तथा दीप शिखेव कज्जल मलिनमेव कर्म केवलम उद्भवति। जिस प्रकार यह लक्ष्मी चंचल है यह उसी प्रकार दीप्त होती है, जैसे दीप शिखा, जो दीप की शिखा है, जब दीपक जल रहा है उसकी जो लो जल रही है, जिस प्रकार वह बढ़ती है, जिस प्रकार वह अग्रसर होती है, उसी प्रकार वह नीचे अपनी कज्जलता छोड़ती है, अपनी काल उसमें जो कालिमा है वो निकल आती है। जैसे जैसे वह आगे बढ़ती है तो पीछे पीछे उसमें वो कालापन छूट जाता है। तो इसी प्रकार यह लक्ष्मी है, जिस प्रकार यह दीप्ति दीप्तित होती है उसी प्रकार यह मलिनता भी छोड़ती जाती है। इसमें आने वाले जो कुछ सामासिक पद हैं, जिस प्रकार सरस्वती परिगृहीतम, सरस्वत्या परिगृहीतम, सरस्वती परिगृहीतम इति तृतीय तत्पुरुष समास है। अमृत सहोदरा, अमृतस्य सहोदरा, अमृत सहोदरा इति षष्ठी तत्पुरुष समास यहाँ पर है। इसमें जो आलंकारिक विमर्श है, सरस्वती परिगृहीतम, सरस्वती परिगृहीतम इत्यस्मिन् वाक्ये लक्ष्म्याः ईर्ष्या गुण संभावनात् गुणोत्प्रेक्षालंकारः। यहाँ पर जो उत्प्रेक्षा हो गई, उत्प्रेक्षा की गई है सरस्वती और उसके लक्ष्मी के बीच में, उनमें जो ईर्ष्या का जो भाव है, तो इस प्रकार का वहाँ से उत्प्रेक्षा अलंकार हो रहा है। किंच स्त्रीलिंग द्वारा सपत्नी व्यवहार समारोपात समासोक्ति अलंकार भी यहाँ पर हो रहा है स्त्रीलिंग के द्वारा। उसका जो लक्षण दिया गया है दर्पणकार द्वारा, समासोक्ति ही समेर्यत्र कार्यलिंग विशेषणे व्यवहार समारोपः प्रस्तुतेन्यस्य वस्तुनः इति अत्र गुणोत्प्रेक्षायाः समासोक्तेश्च अंगांगी भावेन संकर अलंकार, यहाँ पर संकर अलंकार है। मनस्विनम इत्यस्मिन् वाक्ये परस्पर विरुद्धम इत्यस्मिन् च वाक्ये उत्प्रेक्षा अलंकार। उन्नतिम इत्यस्मिन् वाक्ये औन्नत्ये अपि नीच स्वभावतायाः विरुद्धत्वावभासाद् विरोधाभास अलंकार एवमेव ईश्वरताम इत्यस्मिन् वाक्ये बलोपचयम इत्यस्मिन् वाक्येपि च विरोधाभास अलंकार यहाँ पर हो रहा है। तथा ही इयं संवर्धन वारिधारा तृष्णा विषवल्ली नाम। यह जो लक्ष्मी है, यह जो तृष्णा रूपी विषलता होती है, उसको बढ़ाने वाली एक जलधारा है। व्याध गीतिरिंद्रिय मृगाणाम परामर्श धूमलेखा सच्चरित्राणाम। जो ब्याध गीति है, ब्याध का गीत होता है जो जंगल में जब एक शिकारी जाता है तो वह इस प्रकार के गीत गाता है जिससे मृग उसके जाल पाश में फंस जाते हैं। तो यह लक्ष्मी भी उसी ब्याध गीति की तरह है। यह भी अपने जिसको जाल, हमारी जो इंद्रियां हैं उनको अपने जाल में फंसा देती है, जिसमें हम लक्ष्मी के ही वश में हो जाते हैं, इसी विषय भोग में लग जाते हैं। परामर्श धूमलेखा सच्चरित्राणाम। यहाँ पर जो परामर्श धूमलेखा है, जो सच्चरित्र लोग हैं, सज्जन लोग हैं, उनका अगर चित्र रखा जाए तो वह उस धूमलेखा से उसी प्रकार धूमिल हो जाती है जिस प्रकार यह लक्ष्मी सच्चरित्रों का चित्र को कलुषित करती है। तो चित्र में जिस प्रकार धुआं लगने से वह कलुषित ही होता है, तो सज्जनों के पास जब यह जाती है तो उनके भी चित्र को यह कलुषित ही कर सकती है। विभ्रम शय्या मोह दीर्घ निद्राणाम, जो बहुत अच्छी शैया है जिसमें बहुत अच्छी नींद आने वाली है, ऐसी यह लक्ष्मी है, यह विभ्रम शैया है। यह आदमी को लंबी निद्रा के लिए उसमें जो मोह विषय जो राग है, जो उसमें विषय वासना है, उसमें ऐसी निद्रा इसको डाल देती है, वैसी यह लक्ष्मी है। निवास जीर्ण वल्लभी धनमद पिशाचिका नाम। तो जो पिशाच होते हैं, सामान्यतः ऐसा माना जाता है कि वह गांव से दूर या नगर से दूर ऐसी जगह पे रहते हैं जहां कोई आता जाता नहीं हो, तो वही है जीर्ण वल्लभी। उसी उसी छज्जे की तरह, उसी छज्जे में रहने वाली भी यह लक्ष्मी है। यह लक्ष्मी जब किसी के पास जाती है वह उसी पिशाचियों की तरह है जहाँ पर ये जाती है और उसको उस प्रकार का जो अभिमान है, उसका जो अहंकार है, उस प्रकार का उसमें दम्भ भर देती है। तिमिरोद गति ही शास्त्र दृष्टि नाम। तो यह शास्त्र दृष्टियों के लिए तिमिर रोग के समान है, जो आंखों में होने वाला रोग है। अगर शास्त्र दृष्टियों के पास जाइए, जो शास्त्र के ज्ञाता हैं, शास्त्र को जानने वाले हैं, जो शास्त्र की बातें करते हों, कर्तव्य कर्तव्य की बातें करते हों, विवेक की बातें करते हों, तो उनके लिए यह तिमिरोध गति है या अंधकार की जननी है। पुरः पताका सर्वाभिनया नाम। तो पुरः पताका, पताका होती है जब राजा अपना रथ लेकर जा रहा होता है तो उसके आगे एक पताका होती है, उसका एक झंडा होता है। आज भी विभिन्न पार्टियों के विभिन्न झंडा होते हैं, तो वह उनका संबोधन के रूप में उनका होता है, उनको संबोधित करते हैं या उस झंडे को लेकर के वह अपना वर्चस्व स्थापित करते हैं कि हम इस पार्टी के लोग हैं। तो उसी प्रकार जब राजा आते थे कि पता चल जाता था कि ये चंद्रवंशी है या सूर्यवंशी है। तो यह भी एक पुरहा पताका है, लेकिन यह सर्वा अभिनया नाम, जितने भी अभिनय हैं, जितने भी छल हैं, जितने भी कपट हैं संसार में, जितने भी धूर्त कार्य हैं, उनकी यह पूर्व पताका है। यह किसी अच्छे कार्य की नहीं, विनय की पूर्व पताका नहीं है, यह अभिनयों की पूर्व पताका है। उत्पत्ति निम्नगा कोधा वेग ग्रहाणाम।
तो यह उत्पत्ति निम्नगा है। यह एक ऐसी नदी है जिसमें क्रोध रूपी जो मगरमच्छ पाले जाते हैं, आवेग रूपी जो मगरमच्छ पाले जाते हैं, ऐसी यह वो नदी है। अपान भूमिर विषयम मधुनाम। तो जो अपान भूमि है, जहाँ पर अपान भूमि आज के रूप में हम ले सकते हैं कि जो बार है, जहाँ पर मधुशाला जिसको कहते हैं, जहाँ लोग शराब का नशा कर रहे हैं, तो ऐसी यह लक्ष्मी है, वही यह भूमि है जिसको ये चढ़ जाए, जिसको यह मिल जाए, तो वह उसी की तरह मदमस्त एकदम हो जाता है। संगीतशाला भ्रू विकार नाट्या नाम। तो नाटकों में भ्रू विकार होता है। जब नाटक होता है तो उसमें नर्तक नर्तकियां अनेक प्रकार से उसमें नाटक करते हैं, उसमें हस्ताभिनय होता है, उसमें नेत्रों से अभिनय होता है, उसमें भावभंगिमाएँ होती हैं। तो उसी प्रकार की यह लक्ष्मी है जिसमें सिर्फ वह भी एक संगीतशाला है, वह भी एक नाट्य मंडप है, लेकिन वहाँ सिर्फ भ्रू भ्रू विकार, वहाँ सिर्फ आँखों से ही इशारे चले चलाए जाते हैं कि आँखों से ही लोगों को चुप कराया जाता है। आँखों में ही अगर कोई आपको कुछ धमकाने आ रहा है, आपके पास धन है, आपके पास लक्ष्मी है, तो आप उसको आँखों में इस प्रकार का इशारा कर दें कि, कि सामने वाला बंद हो जाएगा। या आपने कोई ऐसा अपराध कर दिया है कि जिसको आप आँखों द्वारा, आपके पास धन है तो उस आँखों से सामने वाले की बोलती बंद कर सकते हैं। आवास दरी दोषासी विषाणाम। यह वह जो लक्ष्मी है, ऐसी आवास दरी है, ऐसी गुफा है जहाँ सिर्फ दोष रूपी सर्प ही पाले जाते हों, ऐसी वह लक्ष्मी है। उत्सारण वेत्रलता सत्पुरुष व्यवहाराणाम। उत्सारण वेत्रलता होती है जो वेंत की छड़ी होती है। तो सत्पुरुषों का जो व्यवहार है, अगर किसी में कोई सज्जनता है तो उनके लिए यह वह बेत की छड़ी है। उनसे यह सारे उस डंडे के बल पे उनका सारा जो सत सद्व्यवहार है उसको निकालने का काम करती है। अकाल प्रावृढ़ गुणकल हंस का नाम। तो जो अकाल की वर्षा है उनके लिए यह गुणराज जो हंस हैं उनके लिए यह अकाल की वर्षा है। तो जो सामान्य जब वर्षा वर्षा काल आता है, जब वर्षा ऋतु आती है, तो जो हंस होते हैं, हंस जो राज होते हैं, वह उस तालाब को छोड़ देते हैं, वह दूर चले जाते हैं। लेकिन जब अकाल की वर्षा होती है, अचानक से कोई ऐसी भारी वृष्टि हो जाए, तो वह हंस हंस वहाँ से भाग नहीं पाता है, वहीं वह मर जाता है। तो उसी प्रकार यह लक्ष्मी भी है, यह अचानक से आदमी के पास आती है, इंसान को वह बिल्कुल मदमस्त कर देती है, तो वह उसी को अकाल मृत्यु की तरह जब मारती है, तो वही वो जो गुणकल हंसा हंसा नाम की जो बात हो रही है, वही सामान्य लोग में लक्ष्मी इस प्रकार का व्यवहार करती है। विसर्पण भूमिर लोकापवाद विस्फोट का नाम। यह जो लोक निंदा रूपी जो फोड़ों का जो विस्तार है उसका यह स्थल है। यह बहुत सारे लोकापवादों में आपको बांध के रखती है।
प्रस्तावना कपट नाटकस्य। तो सामान्यतः जो नाटक जब होते हैं तो उसमें प्रस्तावना की जाती है, उसमें नांदी किया जाता है कि हमारा नाटक सफल हो, उसके लिए विभिन्न देवताओं से प्रार्थना की जाती है। तो यह भी लक्ष्मी एक प्रकार का नाटक है, लेकिन यह किस प्रकार का नाटक है? यह नाटक की वह प्रस्तावना है जिसमें सिर्फ कपट की बात हो रही हो, छल की बात हो रही हो, दगाबाजी की बात हो रही हो, धोखेबाजी की बात हो रही हो, इस प्रकार की यह लक्ष्मी होती है। कदलिका काम करिणः, तो जिस प्रकार से जो मदमस्त हाथी है वो कदली का जो केले के वन में जिस प्रकार के उधम मचाता है, तो ये जो काम वासना है, यानी कि काम वासना रूपी जो हाथी हैं, तो वह उनके लिए कदली का वन है। यह लक्ष्मी कामवासी जो हाथी हैं उनके लिए कदली के वन के समान है। वद्यशाला साधु भावस्य, यह साधु भाव जिसका है, सज्जनों की यह वद्य भूमि है, यानी कि सज्जनों के जो स्वभाव हैं, जो अच्छे स्वभाव हैं, उनमें जो सद्गुण हैं, उनकी हत्यारिन है। राहु जिह्वा धर्मेंदु मंडलस्य, तो धर्म रूपी जो चंद्रमंडल है, जिस प्रकार चंद्रमंडल पूर्ण हो जाता है तो राहु उसकी, उसको लपकने के लिए अपनी जिह्वा निकालता है चंद्रमंडल को, तो उसी प्रकार यह लक्ष्मी है, अगर कोई धर्म की स्थापना करता है, कोई धर्म की बात करता है, सत असत की बात करता है, कर्तव्य कर्तव्य की बात करता है, विवेक की बात करता है, विनय अविनय की बात करता है, तो उसके लिए यह राहु की जिह्वा के समान है। नहीं तम पश्यामि, अब कह रहे हैं कि यह लक्ष्मी इतने इतने सारे अवगुणों को लेकर के बैठी हुई है, तो कहते हैं कि नहीं तम पश्यामि यह यो ही अपरिचितया अनया निर्भरम उपगूढ़, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो इस अपरिचित लक्ष्मी के द्वारा आलिंगित ना हुआ हो। ऐसा समाज में ऐसा कोई लोग नहीं है कि जो इसको ना जानता हो, क्योंकि सामान्यतया हम सब चीज़ को जानते हैं। समाज में ऐसा को, कोई विषय नहीं है जिसके बारे में हमें पता ना होता है। थोड़ा थोड़ा हम उसके विषय में जानते हैं, अच्छा क्या है, बुरा क्या है, कौन सा मार्ग हमें अच्छे पथ पे ले जाएगा, कौन सा मार्ग हमें बुरे पथ पे ले जाएगा। तो इस प्रकार का जो उसका स्वभाव है इंसान का, तो लक्ष्मी के विषय में तो कोई नहीं जानता है, फिर भी यह सबको आलिंगित करती है, फिर भी यह सबके पास चली जाती है, फिर भी यह सबको बांध के रखती है। लक्ष्मी को तो कोई नहीं जानता है कब कहाँ किस रूप में यह चली जाए, फिर भी यह सबका आलिंगन करती है। योवा न विप्रलब्धा, और फिर अगर ये चली भी जाए और फिर वो बाद में ठगा ना गया हो, ऐसा भी कोई नहीं है कि जिसको इसने ठगा ना हो। नियतम इयम आलेख्य गतापि चलती, यह आलेख्य गतापि है, यह लिखी हुई है, या नोट पे लिखी जाने के बाद भी यह चलती है, चित्र स्थित होते हुए भी, चित्र में स्थित होने के बावजूद भी यह चलती है, ऐसी यह लक्ष्मी है। पुस्तमयपेंद्र जालम आचरति, तो जो पुतली होते हैं, जो जादू, जादूगर जो लोग होते हैं, इंद्रजाल जो लोग करते हैं, इंद्रजालिक जो लोग होते हैं, तो वह भी एक जगह पे होकर के कभी आसमान में जा रहे हैं, कभी धरती में धंस जाते हैं, कभी वह गर्दन काट देते हैं, कभी हाथ में उनकी मिठाई आ जाती है, कभी वह उसको बर्तन बना देते हैं, कभी वह गायब हो जाते हैं। तो इस प्रकार की यह लक्ष्मी भी है, यह भी इसी प्रकार विलुप्त हो जाती है, इसका पता नहीं चलता है, यह जादूगरनी की तरह ही अचानक से कहीं भी जाती है। उत्कीर्णापि विप्रलभते, यह उत्कीर्ण होते हुए भी, यह सिक्कों में उत्कीर्ण की गई है या धातु में उत्कीर्ण की गई है, फिर भी लोगों को ठग लेती है। श्रुतापि अपिसंदते, यह इसके विषय में सुनने के बाद भी आदमी ठगा जाता है। सामान्यतया आप हम लोग जब अपना काम कर रहे हैं, हम अलग-अलग संस्थाओं में जब काम कर रहे हैं, कोई नौकरी कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, तो अचानक से मालिक ने कह दिया या बॉस ने कह दिया या सरकार ने कह दिया कि आपके खाते में इतना पैसा आने वाला है, आपको बोनस मिलने वाला है, लेकिन सिर्फ कहा है, मिला नहीं है। और अचानक से कोई ऐसी व्यवस्था आई, कोई ऐसा काम हुआ कि वो तो सब डिले हो गया, वो नहीं मिलने वाला है या वो कैंसिल हो गया है। तो इस प्रकार से वह हमें सुनने पे भी हमें ठग लेती है। चिंतिता भी वंचयति, जब सुनने पर ही हमें ठग लेती है तो सोचने से तो कोई बड़ी बात नहीं है, सोचने से तो यह विनाश की ओर ले जाएगी। हम केवल सोचेंगे कि हमारे पास इतना पैसा होगा, हम यह करेंगे वह करेंगे, ये जो सारी हमारी कपोल कल्पनाएं होती हैं तो ये वैसे ही हमें विनाश की ओर ले जाते हैं। इस अध्याय में जो सामासिक कुछ पद आए हैं, व्याध गीति ही व्याधस्य गीति ही व्याध गीति ही इति षष्ठी तत्पुरुष समास यहाँ पर है। इंद्रिय मृगाणाम इंद्रियाणि एव मृगाणि इंद्रिय मृगाणि इति कर्मधारय समासः, तेषाम् इंद्रिय मृगाणां धनमद पिशाचिकानां धनमदाः एव पिशाचिकाः इति कर्मधारय समासः, तासां धनमद पिशाचिकानाम् इति षष्ठी तत्पुरुष समास यहाँ पर है। शास्त्र दृष्टीनां शास्त्राणि एव दृष्टयः येषां ते शास्त्रदृष्टयः इति बहुव्रीहि समासः तेषाम् इति। यहाँ पर अलंकार के कुछ पद आए हैं। पुरः पताका सर्वा अभिनयानाम इत्यत्र उत्सारण वेत्रलता सत्पुरुष व्यवहाराणाम, इन जो वाक्यों में है यह रूपक है, उसमें आरोपित किया जा रहा है। पुरः पताका में लक्ष्मी का आरोप किया जा रहा है और उत्सारण वेत्रलता में जो सत्पुरुषों का जो व्यवहार है उस प्रकार जो बैंत की छड़ी है उसमें लक्ष्मी का आरोप किया जा रहा है। नहीं तम पश्यामि इत्यादि वाक्ये लक्ष्मी ही कुलटेव सर्वत्र संबंधम विदधाति इत्यतः लक्ष्म्यां कुलटा व्यवहार समारोपात, उसके कुलटा व्यवहार होने से यहाँ पर समासोक्ति अलंकार होता है। चिंतितापि वंचयति अत्र परस्पर विरुद्धस्य युगपत आभासेन, यहाँ पर विरोधाभास अलंकार भी है। इस प्रकार प्रिय शिक्षार्थियों, हमने लक्ष्मी की चंचलता के विषय में पढ़ा है, जहाँ पर शुकनास अपने होने वाले राजा जो चंद्रापीड़ हैं उनको उपदेश दे रहे हैं, उनको अपना अनुभव बता रहे हैं। तो इस अनुभव में उन्होंने उनको यौवन स्वभाव के बारे में बताया है कि युवा का कैसा स्वभाव होता है, लक्ष्मी के विषय में बताया है। लक्ष्मी के विषय में उन्होंने अपने गूढ़ तत्व रखे हैं, किस प्रकार वह समुद्र से निकली है, कैसे उसमें वह अवगुण आए हैं, किस प्रकार वह हमें ठग लेती है, कैसे वह हमारे व्यवहार को परिवर्तित कर सकती है। तो इस प्रकार लक्ष्मी के जितने अवगुण थे, जितनी उसमें चंचलता है, जितनी उसमें दुर्बलता है, लोगों को जितना वह मदमस्त कर देती है, लोगों को वह जो नीचा गिरा देती है, उसके सारे गुणों को उन्होंने यहाँ पर रखा है, जिससे वो राजा चंद्रापीड़ इनसे अवगत हो सके। क्योंकि शुकनास सिर्फ उन शास्त्र का जो ज्ञान था चंद्रापीड़ ने तो पहले ही ले लिया है, लेकिन उसको अनुभवों का अपने जो उन्होंने अपने राज्यकाल में देखा है उनसे अवगत करा रहे हैं। धन्यवाद।